मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार 2019 की बिदाई की पल हमारे सामने है तीन दिन के भीतर भीतर 2019 बिदाई ले लेगा और हम न सिर्फ 2020 में प्रवेश्च करेंगे नए साल में प्रवेश्च करेंगे नए दसक में प्रवेश्च करेंगे 21 सदी के तीसरे दसक में प्रवेश्च करेंगे मैं सभी देशवाशियों को 2020 के लिए हारदिक शुब कामनाई देता हूँ इस दसक के बारे में एक बात तो निश्चीत है इसमें देश के विकास को गती देने में वो लोग सक्रिय भूमिका निभाएंगे जिनका जन्म 21 सदी में हुआ है जो इस सदी के महत्वपुन मुद्धों को समझते हुए बड़े हो रहे हैं ऐसे युवाओं के लिए आज बहुत सारे शब्दों से पहचाना जाता है कोई उन्हें मिलेनियल्स के रूप में जानता है तो कुछ उन्हें जन्रेशन जैड या तो जैन जैड ये भी कहते हैं और व्यापा ग्रूप से एक बात तो लोगों के दिमाग में फिट हो गई है कि ये सोशल मिडिया जन्रेशन है हम सब अनुभव करते हैं कि हमारी ये पिड़ी बहुती प्रतिभाशाली है कुछ नाया करने का अलग करने का उसका ख्वाब रहता है उसके अपने ओपिनियन भी होते हैं और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है और विशेश केस कि मैं भारत के बारे मैं कहना चाहूँगा कि इन दिनों युवाओं को हम देखते हैं तो वो व्यवस्ता को पसंद करते हैं सिस्टिम को पसंद करते हैं इतना ही नहीं वे सिस्टिम को फॉलो भी करना पसंद करते हैं और कभी कहीं सिस्टिम प्रापरली रिस्पॉंड न करें तो वे बेचेन भी हो जाते हैं और हिम्मत के साथ सिस्टम को सवाल भी करते हैं मैं इसे अच्छा मानता हूँ एक बात तो पक्की है कि हमारे देश के युवाओं को हम ये भी कह सकते अराजगता के प्रती नफरत है अव्यवस्ता अस्थिर्ता इसके प्रती उनको बड़ी चीड़ है वे परिवारवात जातिवात अपना पराया स्तिरी पुरूश इन भेदभावों को पसंदी करते हैं कभी कभी हम देखते हैं कि हवाई अड़े पर ये तो सिनेमा के थीटर में भी अगर कोई कतार में खड़ा है और बीच में कोई गुज जाता है तो सबसे पहले आवाज उठाने वाले युवाई होते हैं और हमने तो देखा है कि हैसी कोई घटना होती तो दूसरे नवजवान तुरत अपना मोबाईल फॉन निकाल करके उसकी वीडियो बना देते हैं और देखते ही देखते वो वीडियो वारल भी हो जाता है और जो गल्दी करता है वो मैसुस करता है कि क्या हो गया तो एक नए प्रकार की विवस्था, नए प्रकार का यूग, नए प्रकार की सोच इसको हमारी युवा पीडी परिलक्षित करती है आज भारत को इस पीडी से भावत उमीदे है इनी युवाओं को देश को नई पर ले जाना है स्वामी विवेकानन जी ने कहा था my faith is in the younger generation the modern generation out of them will come my workers उन्होंने कहा था मेरा विश्वास युवापीडी में है इस आधुनिक generation में है modern generation में है और उन्होंने विश्वास व्यक्त किया था इनी मैंसे मेरे कारकरता निकलेंगे युवाओं के बारे में बात करते हुने उन्होंने कहा युवावस्था की कीमत को न तो आंका जा सकता है और नहीं इसका वर्णन किया जा सकता है यह जीवन का सबसे मुल्यवान कालखंड होता है आपका भविश्य और आपका जीवन इस पन दिरभर करता है कि आप अपनी वह है जो एनरजी और डाइनमिजम से भरा है और बडलाव की ताकत रखता है मुझे पूरा विश्वास है कि भारत में यह दशक यह डेकेड न केवल युवाओं के विकास का होगा बलकि युवाओं के सामर्त्रे देश का विकास करने वाला भी साबूत होगा और भारत आधुनिक बनाने में इस पीडी की भहत बड़ी भूमेका होने वाली है यह मैं साफ अनुवाओं करता हूँ आने वाली 12 जन्वरी को विवेकानन जेनती पर जब देश युवादिवस मना रहा होगा तब प्रत्ते युवा इस दसक में अपने इस दाइत्व पर जर दसक के लिए अवश्य कोई संकल्प भी ले मेरे पहरा देश वास्यों आप में से कई लोगों को कन्या कुमारी में जिस रौक पर स्वामी विवेकानन जी ने अंतरध्यान किया था वहाँ पर जो विवेकानन रौक मेमोरियल बना है उसके 50 वर्ष पूरे हो रहे हैं पिछल राष्ट्र भक्ति से भरे हुए अध्यात्मिक्थ शेतना को अनुभव करना चाहने वाले हर किसी के लिए ये एक तिर्तक्षेत्र बना हुआ है स्रध्धा केंद्र बना हुआ है स्वामी जी के इस मारक ने हर पंत, हर आयू के वर्क के लोगों को राश्ट भक्ती के लिए प्रेजित किया है दरिद्र नाराइन के सेवा इस मंत्रों को जीने का रास्ता दिखाया है जो भी वहां गया उसके अंदर सक्ति का संचार हो, सकारात्मक्ता का भाव जगे, देश के लिए कुछ करने का जज़्वा पैदा हो, यह बहुत स्वाभाविक है हमारे माननी राश्त्रपती महदय जी भी पिछले दिनों इस पचास वर्ष निमित रॉक मेमोरियल का दोरा करके आये हैं और मुझे खुशी है कि हमारे उप्राश्त्रपती जी भी गुजरात के कश्च के रण में जहां एक बहुती उत्तम रणोत्सव होता है उसके उद्धारन के लिए गए थे जब हमारे राश्त्रपती जी उप्राश्त्रपती जी भी भारत में ही ऐसे महत्पपों टूरिस डेस्टिनेशन पर जा रहे हैं देश्वाशियों को उससे जुरूर प्रेणा मिलती है आप भी जुरूर जाईए मेरे प्यारे देश्वाशियों हम अलग-अलग कॉलेजिज में युनिवर्सिटीज में स्कूल्स में पढ़ते तो हैं लेकिन पढ़ाई पूरी होने के बाद अलम्नाई मीट एक बहुती सुहाना अवसर होता है और अलम्नाई मीट ये सब नवजवान मिलकर के पुरानी आदों में खो जाते हैं जिनकी 10 साल, 20 साल, 25 साल पीछे चली जाती हैं लेकिन कभी-कभी ऐसी अलम्नाई मीट विशेश आकरशन का कारण बन जाती हैं उस पर ध्यान जाता है और देशवाचिवों का भी ध्यान उस तरफ जाना बहुत जरूरी होता है अलम्नाई मीट दरसल पुराने दोस्तों के साथ मिलना, यादों को ताजा करना इसका अपना एक अलग ही आनन्द है और जब इसके साथ शैड परपज हो, कोई संकल्प हो, कोई भावात में लगाव जुड़ जाएं फिर तो उसमें कई रंग भर जाते हैं आपने देखा होगा कि अलम्नाई ग्रूप कभी-कभी आपने स्कूलों के लिए कुछ न कुछ योगदान देते हैं, कोई कम्पूटराइज करने के लिए ववस्ताइज खड़ी करते हैं, कोई अच्छी लाइबरेरी बना देते हैं, कोई अच्छी पानी की सुविधाई ख कुछ करना कि हर किसी के मन में रहता है और रहना भी चाहिए और इसके लिए आगे भी आते हैं, लेकिन मैं आज किसी एक विशेस आउसर को आपके सामने प्रस्तूत करना चाहता हूँ, अभी पिछले दिनों मेडिया में बिहार के पश्चिम चंपारण जिले के भैरो गंज हेल्थ सेंटर की कहानी, जब मैंने सुनी, मुझे इतना अच्छा लगा कि मैं आप लोगों को बताए विना रहनी सकता हूँ, इस बैरो गंज हेल्थ सेंटर के अनिस्वास्त के अंदर में, मुप्त में हेल्थ चेक अप करवाने के लिए आस पास के गावों के हजार और लो इनिसेट्वी था, ये वहां की के आर है स्कूल, उसके जो पुर्वर छात्र थे, उनकी जो अलमनाई मिट थी, उसके तहत उठाया गया कदम था, और इसका नाम दिया था संकल्प 95, संकल्प 95 का अर्थ है, उस है स्कूल के 1995 बैच के विद्यार्थियों का संकल्प, दर असल इस बैच के विद्यार्थियों ने एक अलमनाई मिट रखी और कुछ अलग करने के लिए सोचा, इसमें पूर्वर छात्रों ने समाज के लिए कुछ करने की ठानी और उने जिम्मा उठाया पब्लिक हेल्थ एवर्नेस का, संकल्प 95 के इस मुहिम में, बेतिया के सरकारी और कई अस्पताल भी जुड़ गए, उसके बाद तो जैसे जनस्वास को लेकर एक पूरा अभ्यान ही चल पड़ा, निशुल के जांज हो, मुप्तमे दवाएं देना हो, या फिर जागरुकता फलाने का संकल्प 95 हर किसी के लिए एक मिसाल बनकर सामने आया है, हम अक्सर य कदम आगे बढ़ जाता है, ऐसी बाते जब समाज में प्रत्यक्षर रुप में देखने को मिलती हैं, तो हर किसी को आनंद आता है, संतोष मिलता है, और जीवन में कुछ करने की प्रेना भी मिलती है, एक तरफ जहां बिहार के बेतिया में पूर्व छात्रों के सम्हों ने स को प्रेना दी है, इन महलाओं ने साबित किया है, कि अगर एक जुरता के साथ कोई संकल पले, तो फिर परिस्थित्यों को बदलने से कोई रोक नहीं सकता, कुछ समय पहले तक फुलपूर की ही ये महला है, आर्थिक तंगी और गरीबी से परिशान थी, लेकिन इन में अप फेल्प फेल्प ग्रूप उसके साथ जुड़कर चपल बनाने का हुनर सिखा, इससे इन्हों ने न सिर्फ अपने पैरों में चुभे मजबूरी के काटे को निकाल फैका, बलकि आत्म निर्फर बनकर अपने परिवार का संबल भी बन गई, ग्रामीन आजिविका मिशन की म मैं विशेश रुप से स्थानिय पुलीस और उनके परिवारों को भी बढ़ाई देता हूँ, उन्हों ने अपने लिए और अपने परिजनों के लिए इन महिलाओं द्वारा बनाई गई चपलों को खरीद कर इनको प्रोथसाहित किया है, आज इन महिलाओं के संकल्प से न केवल उनके परिवार के आर्थिक हरत मजबूत हुए है, बलकि जीवन स्तर भी उंचा उठा है, जब फुलपूर के पुलीस के जवानों की या उनके परिवार जवनों की ये बात सुनता हूँ, तो आपको याद होगा, मैंने लाल कीले से 15 आगस को देशवासियों को एक ब क्या हम स्थानिय स्तर पर बने उत्पादों को प्रोचान दे सकते हैं, क्या अपनी खरीदारी में उन्हें प्रात्मिक्ता दे सकते हैं, क्या हम लोकल प्रोडक्ट को अपनी प्रतिश्टा और शांत से जोड सकते हैं, क्या हम इस भावना के साथ अपने साथी देशवासियो के लिए समर्द दिलाने का माध्यम बन सकते हैं साथियों महत्मा गांधी ने स्वदेशी की इस भावना को एक ऐसे दीपक के रूप में देखा जो लाखों लोगों के जीवन को रोशन करता हो गरीब से गरीब के जीवन में समर्द दिलाता हो सो साल पहले गांधी जी ने एक बड़ा जनांदोलन शुरू किया था इसका एक लक्ष था भारतिय उत्पादों को प्रोथसाहित कर रहा है आत्म निर्वर बनने का यही रास्ता गांधी जी ने दिखाया था 2022 में हम हमारी आज़ादी के 75 साल पूरे करेंगे जिस आज़ाद भारत में हम सांस ले रहे हैं उस भारत को आज़ाद कराने के लिए लक्षावदी सपुतों ने बेटे बेटों ने अनेक यातना ही सही है अनेकों ने प्राण की आहुती दी है लक्षावदी लोगों के त्याग तपस्या बलिदान के कारण जो आज़ादी मिली जिस आज़ादी का आज हम भरपुल लाब उठा रहे हैं आज़ाद जिंदगी हम जी रहे हैं और देश के लिए बनमिटने वाले देश के लिए इनत लोग शायद मुश्किल से हम बहुत कभी लोगों के नाम जानते होगे लेकिन उन्होंने बलिदान दिया कुछ सपनों को ले करके आज़ाद भारत के सपनों को ले करके सम्रद्द सुखी संपन आज़ाद भारत के लिए मेरे प्यारे देशवासियों क्या हम संकल्प कर सकते हैं कि 2022 आज़ादी के 75 वर्ष हो रहे हैं कम सकम ये 2-3 साल हम स्थानिय उत्पात खरीदने का आगरही बने भारत में बना हमारे देशवासियों के हाथों से बना हमारे देशवासियों के प्रसिने की जिसमें महक हो ऐसी चीजों को हम खरीद करने का आगर कर सकते हैं क्या मैं लंबे समय के लिए नहीं कहता हूं सिरफ 2022 तक आज आदि के 75 साल हो तब तक और ये काम सरकारी नहीं होना चाहिए स्थान सान पर नौजवान आगे आएं छोटे-छोटे संगर्षन बनाएं लोगों को प्रेडित करें वही मेरे आजाद भरत का सुहाना पल हो इस सपनों को लेकर हम चलें मेरे पहले देशवासियों यह हम सब के लिए बहुत ही महत्वपून है कि देश के नागिक आत्म निर्फर बने और सम्मान के साथ अपना जीवन यापन करें मैं एक ऐसी पहल की चर्चा करना चाहूंगा जिसने मेरा ध्यान खिचा और वो पहल है जमू कश्मीर और लदाग का हिमायत प्रोग्राम हिमायत दरसल स्किल डवलप्मेंट और रोजगार से जुड़ा है इसमें 15 से 35 वत तक के किशोर और युवा शामिल होते हैं यह जमू कश्मीर के वे लोग हैं जिन की पढ़ाई कि इसी कारण पूरी नहीं हो पाई जीने बीच में ही स्कूल कॉल ने छोड़ना पड़ा मेरी पहरा देशवाजियो आपको जान करके बहुत अच्छा लगेगा कि इस कारकम के अंतरगत पिछले दो सालों में 18,000 युवाओं को 77 अलग-अलग ट्रेड में प्रस्रिक्षन दिय इन में से करीब 5,000 लोग तो कहीं ने कहीं जॉब कर रहे हैं और बहुत सारे स्वरोजगार के और आगे बड़े हैं हिमायत प्रोग्राम से अपना जीवन बदलने वाले इन लोगों की जो कहानिया सुनने को मिली हैं बे सचमुच रदय को छू लेती हैं परविन फातिमा तमिन नाडू के तिरुपूर की एक गार्मेंट यूनिट में प्रमोशन के बाद सुपर्वाइजर कम कोडिनेटर बनी हैं एक साल पहले तक वो करगील के एक छोटे से गाउं में रह रही थी आज उसके जीवन में बड़ा बढ़लाव आया आत्म विश्वास आया वो आत्म नर्भर हुई हैं और अपने पूरे परिवार के लिए भी आर्थिक तरक्की का अवसल ने कर आई हैं पर्विन फातिमा की तरह ही हिमायत पोगराम ने ले लदाक शेत्र के निवासी अन्य बेटियों का भी भाग्य बढ़ला है और ये सभी आज तमिलनाडु की उसी फार्म में काम कर रहे हैं इसी तरह हिमायत डोडा के फियाज एहमत के लिए बरदान मन करके आया फियाज ने 2012 में बारवी की परिक्षा पास की लेकिन बिमारी के कारण वो अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख सके फियाज दो साल तक रदय की बिमारी से जूचते रहें इस बीच उनके एक भाई और एक बहन के मृत्य भी हो गई एक तरह से उनके परिवार पर परिशानियों का पहाट तूट गया आखिर कर उन्हें हिमायत से मदद मिली हिमायत के जरिये आईटी ज एन इंफर्मेशन टेक्नोलोजी एनेबल सर्विस में ट्रेनिंग मिली और वे आज पंजाब में नोकरी कर रहे हैं फियाज अहमत की ग्रेजुएशन के बढ़ाई जो उन्होंने साथ-साथ जारी रखी वो भी अप पूरी होने वाली हैं हाली मैं हिमायत के एक कारकम में उन्हें अपना अनुभव साजा करने के लिए बुराये गया अपनी कहानी सुनाते समय उनकी आँखों में से आँसु छलक आए इसी तरह अनंतनाग के रखीब उल्रह्मान आर्थिक तंगी के चलते अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए एक दिन रकीब को अपने ब्लॉक में जो एक कैम्प लगा था मोबिलाजेशन कैम्प उसके जरिये हिमायत कारकम का पता चला रकीब ने तुरंत रिटेल टीम लीडर कोर्स में दाखला ले लिया यहाँ ट्रेनिंग पूरी करने के बाद आज वो एक कॉर्परेट हाउस में नोकरी कर रहे हैं हिमायत मिशंद से लाभानवित प्रतिभासाली युवाओं के ऐसे कई उधारण है जो जम्मु कश्मीर में परिवर्तन के प्रतिक बने हैं हिमायत कारकम, सरकार, टेनिंग पार्टर, नोकरी देने वाली कंपनिया और जम्मु कश्मीर के लोगों के बीच एक बहतरीन तालमिल का आदर्स उधारण है इस कारकम ने जम्मु कश्मीर में युवाओं के अंदर एक नया आत्मविश्वास जगाया है और आगे बढ़ने का मार्ग भी प्रसस्त किया है मेरे प्यारे देश्वासियों 26 तारीक को हमने इस दसक का आखरी सुर्य ग्रहन देखा सैथ सुर्य ग्रहन की इस घटना के कारण ही माई गौव पर रिपून ने बहुती इंट्रेस्टिंग कमेंट लिखा है वे लिखते है नमस्कार थर मेरा नाम रिपून है मैं नौर्धि मुझे आद है हमारे ख्षेतर में आस्मान साफ होने की विजए से हम घंटों आस्मान में तारों पर टक्ट की लगाए रखते थे स्टार गेजिंग मुझे बहुत अच्छा लगता था अब मैं एक प्रोफेशनल हूँ और अपने दिनशेरिया के कारण मैं इन चीजों के ल मेरे पहरे देश्वासियो मुझे सुझाव बहुत आते हैं लेकिन मैं कह सकते हूँ इस प्रकार का सुझाव शायद पहली बार मेरे पास आया है वैसे विज्ञान पर कई पहलू अबर बातचित करने का मौका मिला है खास करके युवापीडी के आग्रह पर मुझे बात करन कि तमाम देश्वासियों विशेश तोर पर मेरे युवास साथियों की तरह मैं भी जिस दिन 26 तारीक को सुर्य गरहन था तो देश्वासियों की तरह मुझे भी और जैसे मारे युवापीडी के मन में जो उत्सा था वसा मेरे मन में भी था और मैं भी सुर्य गरहन देखना चाहता था लेकिन अपसोस की भी बात ये रही कि उस दिन दिल्ली में आस्मान में बादल चाहे हुए थे और मैं वो आनन तो नहीं ले पाया हाला कि टीवी पर कोजिकोड और भारत के दूसरे हिस्सों में दिख रहे सूरिय गरहन की सुंदर तस्विरे देखने को मिली सूरिय चमकती हुई रिंग के आकार का नजर आ रहा था और उस दिन मुझे कुछ इस विशे के जो एक्सपर्स हैं उनसे समवाद करने का आउसर भी मिला और वो बता रहे थे कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चंद्रमा पृत्वी से काफी दूर होता है और इसलिए इसका आकार कुंडल ग्रहन भी कहते हैं ग्रहन हमें इस बात की याद दिलाते हैं कि हम पृत्वी पर रहकर अंत्रिक्ष में घुम रहे हैं अंत्रिक्ष में सूर्य चंद्रमा एवं अन्य ग्रहों जैसे और खगोलिय पिन घुमते रहते हैं चंद्रमा की छाया से ही हमें ग्रहन के पुरवशाली इत्यास रहा है आकास में टिम्टिमाते तारों के साथ हमारा समंद उतना ही पुराना है जितनी पुरानी हमारी सभ्यता है आप पैसे बहुत लोगों को पता होगा कि भारत के अलग अलग सानों में बहुत ही भव्य जंतर मंतर है देखने योग्य है और इस जंत अपनी कालक्रिया में उन्होंने सूर्य ग्रहन के साथ साथ चंद्रग्रहन की भी विस्तार से व्याख्या की हैं। वो भी philosophical और mathematical दोनों ही अंगल से की हैं। उन्होंने mathematically बताया कि पृत्वी की छाया या shadow की size का calculation कैसे कर सकते हैं। उन्होंने ग्रहन के duration और extent को calculate करने की भी सर्टिक जानकारिया दी। भासकर जैसे उनके शिश्योंने इस spirit को और इस knowledge को आगे बढ़ाने के लिए भर्षक प्रयास की। बाद में 14-15 शदी में केरल में संगम ग्राम के माधव। इन्होंने ब्रह्मान में महजूद ग्रहों की स्थिती की गणना करने के लिए calculus का उपयोग किया। रात में दिखनावला आस्मान सिर्फ जिग्यासा काई विशे नहीं था। बलकि गणिक की दृष्टी से सोचने वालों और बेग्यानी कों लिए एक महत्वपुन सोर्थ था। कुछ वर्ष पहले मैंने pre-modern कच्छी navigation techniques and voyages इस पुस्तक का अनावरण किया था। ये पुस्तक एक प्रकार से तो मालम की डायरी है। मालम एक नाविक के रूप में जो अनुभव करते थे। उन्होंने अपने तरीके से उसको डायरी में लिखा था। अधुनिक युगी में उसी मालम की पोथी को और वो भी गुजरादी पंडूलिपियो का संग्रह जिसमें प्राचिन navigation technology का वणन करती है। और उसमें बार-बार मालम ने पोथी में आस्मान का, तारों का, तारों की गती का वणन किया है। और यह साब बताया है कि समंदर में यात्रा करते समय तारों के साहरे दिशा तय की जाती है। destination पर पहुंचने का रास्ता तारे दिखाते हैं। मेरे पहरे देशवांचियों, एस्ट्रोनोमिक एक्षेत्र में भारत काफी आगे हैं। और हमारे initiatives पाथ-ब्रेकिंग भी है। हमारे पास पूने की निकट, विशाल का मिटर वेव टेलिसकोप है। इतना ही नहीं। कोडाई कनाल, उदग मंदलम, गुरुशिखर और हांतेल लदाख में भी पावरफुल टेलिसकोप है। 2016 में Belgium के तत्कालिन प्रधानमंत्री और मैंने नैनिताल में 3.6 मीटर देवस्तल अप्टिकल टेलिसकोप का उदगारन किया था। इस एशिया का सबसे बड़ा टेलिसकोप कहा जाता है। इस रो के पास एस्ट्रो सेट नाम का एक एस्ट्रोनोमिकल सेटिलाइट है। करने वाला है। खगोल विज्ञान को लेकर चाहे हमारा प्राचिन ग्यान हो या आधुनिक उप्लद्यां हमें इनने अवस्य समझना चाहिए और उन पर घर्व करना चाहिए। आज हमारी वा वैज्ञानिकों में न केवल अपने वैज्ञानिक इत्यास को जानने के ललक दिखाई परती हैं, बलकि वे एस्ट्रोनोमी के भविश को लेकर भी एक द्रड इच्छा सकती रखते हैं। हमारे देश के प्रेनेटोरियम, नाइट स्काय को समझने के साथ स्टार गेजिंग को शौक के रूप में विक्सित करने के लिए भी मोटिवेट करते हैं। कई लोग एमेच्वर, टेलिस्कोप को छतों या बालकनीज में लगाते हैं, स्टार गेजिंग से रूरल कैंप्स और रूरल पिक्निक को भी बढ़ावा मिल सकता है। और कई ऐसी स्कूल कॉलिजिज हैं जो एस्ट्रोनोमी के कलब भी घटन करते हैं और उस प्रवुक को आगे भी बढ़ाना चाहिए। मेरे पहरे देशवास्चों हमारी संसद को लोगतंत्र के मंदी के रूप में हम जानते हैं। एक बात का मैं आज बड़े गर्व से उलेक करना चाहता हूँ कि आपने जिन प्रतिनीधियों को चून करके संसद में भेजा हैं। उन्होंने पिछले सांट साल के सारी विक्रम तोड़ दिये हैं। पिछले 6 मास में सतरवी लोगसभा के दोनों सत्र बहुत ही प्रोड़क्टिव रहे हैं। लोगसभा ने तो 114 प्रतिशत काम किया। तो राजसभा ने 94 प्रतिशत काम किया। और इससे पहले बजेट सत्र में करीब 135 फिस्दी काम किया था। देर देर रात तक संसद चली। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सभी संसद इसके लिए बधाई के पात्र है। अभिनंदन के अधिकारी है। आपने जिन जन प्रतिनीजियों को भेजा है। उन्होंने 60 साल के सारे रेकोर्ड तोड़ दिये है। इतना काम होना अपने आप में भारत के लोकतंत्र की ताकत का भी और लोकतंत्र के प्रति आस्था का भी परिचायक है। मैं दोनों सदोनों के पिठासिन अधिकारियों, सभी राजनितिक दलों को, सभी सामसदों को उनकी इस सक्रिय भूमिका के लिए बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। परे प्यारे देश्वासियों, सूर्य पूत्वी चंद्रमा की गती केवल ग्रहन तय नहीं करती हैं, बलकि कई सारी चीजे भी इससे जुड़ी हुई है। हम सब जानते हैं कि सूर्य की गती के आधार पर जन्वरी के मध्य में पूरे भारत में विभिन्द प्रकार के त्योहार मनाई जाएंगे। योतोहार किसानों के समरुद्ध और फसलों से बहुत निकरता से जुड़े हुई है। योतोहार हमें भारत की एक्ता और भारत की विवित्ता के बारे में याद दिलाते हैं। पॉंगल के आखरी दिन महान तिरुवल्लवर की जैन्ती मनाने का सवभाग्य हम देशवाशियों को मिलता है। यह दिन महान लेखक विचारक संतिरुवल्लवर जी को उनके जीवन को समर्पित होता है। मेरे प्यारे देशवाशियों दोहजार उन्नीस की ये आखरी मन की बात है। 2020 में हम फिर मिलेंगे नया वर्ष, नया दसक, नये संकल्प, नयी उर्जा, नया उमंग, नया उत्सा, आईए, चल पड़े। संकल्प की पूर्ति के लिए सामर्थ जुटाते चले। दूर तक चलना है, बहुत कुछ करना है, देश को नई उचाईयों पर पहुचाना है। 130 करोड देश वासियों के पुर्शार्थ पर, उनके सामर्थ पर, उनके संकल्प पर अपार सरत्ता रखते हुए, आओ, हम चल पड़े। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुब कामना है।